नमस्कार दोस्तों, मैं Khetaram Meghwal Tech Samundra में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के HTML क्लास के थ्रू हम सीखने वाले हैं HTML image tag के बारे में। HTML image tag का यूज वेब पेज पर इमेज इंसर्ट करने के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, इमेज हमारे वेब पेज को कलरफुल बनाने के साथ साथ विजुअल प्रेजेंस को भी बढ़ाता है और जिसकी वजह से विजिटर का जो एक्सपीरियंस है काफ़ी बेहतर हो जाता है और जिसका पॉजिटिव इफेक्ट सीधा हमारे बिजनेस या फिर हमारे वेबसाइट पे पड़ता है। तो फ्रेंड्स, उसके लिए सीधा चलेंगे अपने पीसी पे, जहाँ पे हम image tag का यूज प्रैक्टिकली करके देखेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं या फिर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन के बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए सीधा चलते हैं अपने पीसी पे, जहाँ पे हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि किस तरीके से हम image tag का यूज़ करके अपने वेब पेज पर इमेज इंसर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं और यहाँ पे मैंने HTML के बेसिक स्ट्रक्चर के साथ एक टाइटल लिया है एच टू एलिमेंट के अंदर, जिसमें मैंने लिखा है this is computer monitor. Okay, तो सबसे पहले तो इसका हम आउटपुट देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा आउटपुट वेब पेज पे कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब हम चाहते हैं कि यहाँ पे नीचे हमारा कंप्यूटर मॉनिटर का इमेज डिस्प्ले होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक कंप्यूटर मॉनिटर का इमेज मैंने यहाँ पे लिया है। तो सबसे पहले तो हम इसका फाइल का टाइप हम चेक करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज में जाएंगे और टाइप ऑफ फाइल यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हमारा फाइल का टाइप है पीएनजी और इसका एक्सटेंशन है dot P N G. Okay, same इसी तरह एक दूसरा इमेज भी है मेरे पास, इसका हम टाइप देख लेते हैं फाइल का। तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे राइट क्लिक करके और यहाँ पे टाइप ऑफ फाइल, यहाँ पे इसका फाइल का टाइप है जेपीईजी इमेज, ठीक है, और इसका डॉट एक्सटेंशन है डॉट जेपीई जेपीजी, ठीक है। तो इस तरीके से हम फाइल का टाइप यहाँ पे पता लगा सकते हैं। अब वेब पेज पर इमेज को इंसर्ट करने के लिए हम image tag का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले तो यहाँ पे टाइप करेंगे I M G, space देंगे, एक एट्रीब्यूट लेंगे एस आर सी, ठीक है, दूसरा एक एट्रीब्यूट लेंगे ए एल टी। अब हम इस I M G tag यानी कि image tag के बारे में समझ लेते हैं। तो यहाँ पे I M G tag क्या करेगा, वेब ब्राउजर को इंडिकेट करेगा कि हमारे इमेज को डिस्प्ले करना है वेब पेज पर, पर कौन सी इमेज को डिस्प्ले करना है तो उसके लिए हमने एक एस आर सी एट्रीब्यूट लिया जिसमें हमारा एक वैल्यू होगा उस इमेज का पाथ यानी कि उस इमेज का यू आर एल, ठीक है। मीन्स कि जहाँ पे भी हमारा इमेज लोकेटेड होगा उस लोकेशन का पाथ या फिर यू आर एल यहाँ पे हम यूज़ करेंगे।
तो अब img tag src attribute का यूज़ करके वेब ब्राउज़र को बताएगा कि हमारे एसआरसी एट्रीब्यूट में जो भी पाथ है उस पाथ में यदि हमारा जो कोई इमेज है तो उसको वेब पेज में डिस्प्ले करवाना है, ठीक है। अब ALT attribute क्या करेगा? ALT means की अल्टरनेटिव टेक्स्ट। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि विजिटर के साइट में कुछ इंटरनेट के कनेक्शन में कोई प्रॉब्लम आ जाता है, या फिर उनके पीसी में कोई दिक्कत आ जाती है, या फिर हमारा वेबसाइट जिस सर्वर में होस्ट है उस सर्वर का डाउन हो जाना, या फिर वहाँ पे कोई इंटरनेट का कनेक्शन स्लो हो जाता है, तो उस केस में क्या होता है कि हमारे वेब पेज पे इमेज प्रॉपर लोड नहीं हो पाती है। तो उस केस में हमारा ALT attribute काम में आएगा कि उस इमेज के ऑप्शन में यहाँ पे हमने जो भी टेक्स्ट यहाँ पे टाइप किया होगा वो वहाँ पे डिस्प्ले करवाएगा, ताकि विजिटर को पता चले कि यहाँ पे जो इमेज थी वो किसके बारे में थी। ओके, तो सबसे पहले तो यहाँ पे हम एसआरसी एट्रीब्यूट के अंदर इमेज का पाथ यहाँ पे हम सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा एक फाइल है, ये फाइल हमारा सेम जो HTML का पेज का जो फाइल है उस फाइल के मतलब उसी सेम फोल्डर के अंदर है, यानी कि हम सिर्फ यहाँ पे सिंपली हम इसका फाइल का नाम लेंगे और यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे। और हमारा इस फाइल का टाइप क्या था, PNG था, और उसका एक्सटेंशन क्या था, डॉट PNG, ठीक है। तो हमने यहाँ पे फाइल के नाम के पीछे डॉट PNG यहाँ पे लिख दिया है। अब सपोज मान लीजिए ये फाइल यानी कि ये हमारा इमेज किसी और फोल्डर में होता, फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक मैं फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ इमेज, ओके। अब सपोज मान लीजिए हमारा ये जो इमेज जो है इमेज नाम के फोल्डर के अंदर होता, तो हमारा जो एस आर सी एट्रीब्यूट में जो लोकेशन होता, जो URL होता, वो कुछ इस तरीके से होता, इमेज स्लैश फाइल का नाम डॉट PNG, ओके। तो अब हम इसका आउटपुट देख लेते हैं। तो हमारा वेब पेज पे कुछ इस तरीके से इमेज आ गया है। अब ये काफ़ी इमेज काफ़ी बड़ी है, तो हम इसका विड्थ भी यहाँ पे सेट करेंगे विड्थ एट्रीब्यूट के थ्रू, और यहाँ पे हम इसका पिक्सल्स में यहाँ पे साइज सेट कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे पिक्सल सेट करने के लिए आपको पी एक्स लिखने का ज़रूरी नहीं है, आप सिर्फ वैल्यू यहाँ पे टाइप करेंगे नंबर का, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट पिक्सल में ही काउंट करेगा। अब हम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं, तो यहाँ पे देखिए हमारा 300 पिक्सल के अंदर इमेज सेट हो गए आ गई है। सेम इसी तरह हम हाइट को भी बढ़ा या घटा सकते हैं हाइट एट्रीब्यूट के थ्रू। तो यहाँ पे मैं 100 पिक्सल यहाँ पे ले लेता हूँ, पेज को रिफ्रेश करता हूँ, तो हमारा हाइट जो है घट के 100 पिक्सल में सेट हो गया है, ठीक है। तो फिलहाल मैं ये हाइट एट्रीब्यूट को यहाँ से निकाल देता हूँ, ये ऑटोमेटिकली जो बेस्ट सूटेबल हाइट होगी वो ले लेगा यहाँ से। तो ये हमारा आउटपुट आ गया। अब फ्रेंड्स सपोज हमारा पाथ यहाँ पे गलत होता, ठीक है, इस तरीके से मैंने एक गलत पाथ ले लिया, ठीक है। या फिर हमारा जो ये इमेज है, इस ये जो इमेज है इस फोल्डर यानी कि जो पाथ है वहाँ पे अवेलेबल नहीं होता। मैंने ये इस इमेज को मूव कर दिया, ठीक है, यहाँ पे इस फोल्डर में अभी वो नहीं है इमेज। तो इस केस में क्या हो गया कि हमारा जो इमेज है वो प्रॉपर तरीके से लोड नहीं होगा, यहाँ पे लोड ही नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरीके से एरर आ जाएगी। तो इस एरर में विजिटर को पता नहीं चलता है कि यहाँ पे जो इमेज थी वो किसके बारे में थी। तो इस केस में ए एल टी एट्रीब्यूट काम में आएगा। तो ए एल टी एट्रीब्यूट में हम जो भी टेक्स्ट लिखेंगे वो टेक्स्ट वहाँ पे डिस्प्ले होगा। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ this is computer monitor image, okay. तो यहाँ पे मैंने टाइप कर लिया ये। तो अब हम पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे विजिटर के वेब पेज पर किसी कारण से इमेज प्रॉपर तरीके से लोड नहीं होती है, तो ए एल टी टैग यानी कि अल्टरनेटिव टेक्स्ट यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद रखता हूँ आज के मेरे इस वीडियो के जरिए आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। यदि आज का हमारा वीडियो का टॉपिक आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और फ्रेंड्स image tag को लेकर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चंस या फिर कोई भी क्वेरी हो तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके क्वेश्चंस या फिर आपके क्वेरी का सॉल्यूशन लाने का। तो फ्रेंड्स इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नए वीडियो में मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहे। जय हिंद, जय भारत।